Jharkhand academy council jac board के तरफ से English कोर क्लास ट्वेल्थ का जो एग्जाम 2024 में होने वाला है उसके एग्जाम पैटर्न में, उसके मॉडल पेपर में बहुत बड़ा बदलाव कर दिया गया है। जी हां, आप सही सुन रहे हैं, पिछले बार के मुकाबले इस बार का जो आपका मॉडल पेपर है उसमें एक बहुत बड़ा बदलाव किया गया है। ऑब्जेक्टिव तो ठीक है, लेकिन जो आप लोगों का सब्जेक्टिव दिया है उस सब्जेक्टिव में बहुत बड़ा बदलाव किया गया है। अगर आप इस चीज को अभी नहीं समझे और एग्जाम में आप इसको बिना समझे अगर चले जाते हैं तो अनडाउटेडली एग्जाम में जो है आपका नंबर कम आएगा ही आएगा। आपको समझ में नहीं आएगा कि क्या बनाना है, कितना बनाना है और कहां से क्या छोड़ना है। इसलिए हर एक चीज जो अभी बताएंगे उसको डिटेल में समझना कि आखिरकार सब्जेक्टिव में क्या गलती है जिसको आपको ध्यान में रखना है, किस तरीके से आपको क्वेश्चन सोल्व करना है। और साथ ही साथ मैं आप लोगों को English कोर क्लास ट्वेल्थ का मॉडल पेपर के बेस पे blueprint बताने वाला हूं कि आखिरकार हम लोगों का English में कहां-कहां से क्वेश्चन पूछा जाएगा। English में जो हम लोगों का दो बुक है, फ्लेमिंगो और विस्तास, उसमें कौन-कौन से चैप्टर्स या कौन-कौन से पोएम से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। साथ ही साथ हम लोगों का पैसेज जो है वो कितने मार्क्स का होगा, किस टाइप का होगा, और साथ ही साथ हम लोगों का जो एडवांस राइटिंग स्किल है जिसमें रिपोर्ट, आर्टिकल, नोटिस, लेटर आता है, वो आखिरकार कितने कितने नंबर का होगा। हर एक चीज डिटेल्ड में अच्छा से बताएंगे। कॉपी और पेन निकाल लो और मेरे साथ हर एक चीज को नोट डाउन करते हुए आप लोग चलोगे। हर एक चीज जैसा कि आप अभी स्क्रीन में देख सकते हैं, हर एक चीज आपको हम डिटेल में बताएंगे, हर एक चीज के बारे में ऑन the point, हर एक चीज इतना अच्छा से बताएंगे जिससे आपका हर एक चीज जो है वो क्लियर हो जाएगा। अब सबसे पहले हम लोग बात करते हैं English का जो हम लोगों का पहला बुक है जिसका नाम है फ्लेमिंगो। तो फ्लेमिंगो में हम सबको पता है कि दो यूनिट होता है, एक होता है हम लोगों का पोएम सेक्शन और एक होता है हम लोगों का स्टोरी सेक्शन। तो सबसे पहले हम आप लोगों को स्टोरी सेक्शन बताने वाले हैं फ्लेमिंगो के बारे में। कौन सा सेक्शन? Story section. अब जो हम लोगों का स्टोरी है, लास्ट लेस जो है हम लोगों का फ्लेमिंगो का स्टोरी है जिसका सबसे पहला चैप्टर है the last lesson, इसमें हम लोगों का सबसे पहले ऑब्जेक्टिव, इस चैप्टर से ऑब्जेक्टिव टाइप का दो क्वेश्चन पूछा गया है। ठीक है, रुको एक मिनट, हम थोड़ा सा पेन का कलर चेंज कर लेते हैं। हम्म, ऑब्जेक्टिव में इसका इस लेसन से, the last lesson से ऑब्जेक्टिव टाइप का हम लोगों का दो क्वेश्चन पूछा है। और एक बात हम पहले बता दे रहे हैं, फ्लेमिंगो हो या विस्तास हो या कोई भी टॉपिक हो, फ्लेमिंगो या विस्तास हो यानी कि चैप्टर हो या पोयम हो, आपको ना तो कोई भी दो नंबर का क्वेश्चन देखने मिलेगा, ना ही तो तीन नंबर का क्वेश्चन देखने मिलेगा। हाँ, पांच नंबर का क्वेश्चन देखने मिल सकता है, लेकिन दो और तीन का नहीं मिलेगा। तो सेम ऐसे ही the last lesson से दो नंबर का यानी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दो को पूछा गया है, एक एक नंबर का यानी दो नंबर का। इसके बाद एक इसका लॉन्ग क्वेश्चन पूछा गया है। तो टोटल जो है हम लोगों का the last lesson से पांच और दो सात नंबर का क्वेश्चन the last lesson से पूछेगा। इसके बाद ये जो हम लोगों का लॉस्ट स्प्रिंग चैप्टर है, लॉस्ट स्प्रिंग से ऑब्जेक्टिव टाइप का एक क्वेश्चन पूछा गया है, अगेन दो और तीन का कोई क्वेश्चन नहीं है। इसके बाद लॉन्ग टाइप का एक क्वेश्चन पूछा गया है, यानी छह नंबर का क्वेश्चन लॉस्ट स्प्रिंग से पूछा गया है।
डीप वाटर से ऑब्जेक्टिव टाइप का यहाँ से जो है आपका एक क्वेश्चन पूछा गया है डीप वाटर से, दो और तीन नंबर का कोई क्वेश्चन नहीं है, और एक इसका लॉन्ग क्वेश्चन पूछा गया है आपका पांच नंबर का, यानी टोटल जो है वो छह नंबर का क्वेश्चन आपका डीप वाटर से पूछा गया है। रेड ट्रैप का बात करें तो ऑब्जेक्टिव टाइप का यहां से दो क्वेश्चन पूछा गया है, बस इसके अलावा कुछ नहीं पूछा गया है, यानी कि हम लोग का दो नंबर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रेड ट्रैप से इस बार है। इंडिगो का बात करें तो इंडिगो से एक ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन पूछा है, यानी टोटल एक नंबर का पूछा इंडिगो से। पोएट और पेनकेक से जो है वो एक क्वेश्चन हम लोग का ऑब्जेक्टिव का पूछा है, यानी कि एक नंबर का पूछा है। इसके बाद the interview जो है यहाँ से भी एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा है सिर्फ। इसके बाद साथ ही साथ अगर बात करें गोइंग प्लेसेस का तो इसमें से दो हम लोग को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा है, यानी टोटल दो नंबर का। यानी बेसिकली अगर इस बार के मॉडल पेपर को देखें तो हम लोगों का फ्लेमिंगो का जो स्टोरी सेक्शन है इसमें से टोटल इस टाइप के क्वेश्चन पूछे हैं। द लास्ट लेसन से सेवन नंबर का टोटल, लॉस्ट स्प्रिंग से सिक्स मार्क्स का, डीप वाटर से सिक्स मार्क्स का, द रेड ट्रैप से टू मार्क्स का, इंडिगो से वन मार्क्स का, पोएट एंड पेनकेक से वन मार्क्स का, द इंटरव्यू से वन मार्क्स का और गोइंग प्लेसेस से टू मार्क्स का क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है। हो गया, तो अच्छा से स्क्रीनशॉट ले लो। ये जो भी चीज था ये हम लोगों का स्टोरी सेक्शन था। अब हम आप लोगों को बताते हैं कि पोयम में कौन कौन सा पोयम से कितने कितने मार्क्स का क्वेश्चन पूछा है। तो बेसिकली ये हम लोगों का पोयम है, और हाँ पोयम में ये जो पोयम नंबर टू है an elementary school classroom in a slum, इसको डिलीट कर दिया गया है, इसलिए हम यहाँ पे डिलीट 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 लिखे हैं। इसका मतलब है कि इस चीज को डिलीट कर दिया गया है, ठीक है। अब आओ हम आप लोगों को बताते हैं कि आखिरकार किससे कितना कितना मार्क्स का पूछा। उससे पहले हम पहले ही आप लोगों को बता दें कि भाई दो नंबर का कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया है और ना ही तीन नंबर का कोई क्वेश्चन पूछा गया है। अब पहला लेस, पहला पोयम जो है an my mother at 66, इस बार का जो मॉडल पेपर है उसमें पिछले बार गोइंग प्लेसेस का पोयम का एक पार्ट दिया था, वही क्वेश्चन आप लोगों को एग्जाम में पूछा था। हम आप लोगों को बता दे रहे हैं an elementary school classroom in a slum को छोड़ के जितना भी पोयम है उस पोयम का कम से कम थोड़ा बहुत आप स्टेंजा याद रख लेना, यानी पोयम थोड़ा बहुत पोयम याद रखना कि अगर किसी पोयम का कोई पार्ट अगर आपको एग्जाम में काट के दे दे तो एटलीस्ट आपको पता हो कि ये पोयम का पार्ट जो है ये किस पोयम का पार्ट है और इसके पोएट या पोएटिस का नाम क्या है। तो ये जो my mother my mother at 66 जो है जिनके पोइट कमला दास हैं, ये इस, इस पोयम का एक स्टेंजा दिया हुआ है आपका ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन में, और उस क्वेश्चन में आप लोगों का यहां से जो है वो क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 17, 18 और 17, 18 और 19, ये तीन क्वेश्चन जो है वो इसी पोयम से पूछा गया है। यानी बेसिकली ऑब्जेक्टिव टाइप का यहां से तीन क्वेश्चन बन रहा है, और हाँ लॉन्ग टाइप का भी यहां से जो है वो पांच एक क्वेश्चन पूछा गया है, यानी पांच और तीन आठ, total my mother at 66 poem से आठ नंबर का क्वेश्चन इस बार है मॉडल पेपर में। An elementary school classroom in a slum जो डिलीट हो चुका है, छोड़ दे रहे हैं। कीपिंग क्वाइट जो है इसमें से हम लोगों को ऑब्जेक्टिव टाइप का एक क्वेश्चन हम लोगों को पूछा गया है और इसमें से कुछ दोबारा कुछ भी और चीज जो है वो नहीं पूछा गया है। इसके बाद ए थिंग ऑफ ब्यूटी यहां से दो क्वेश्चन पूछा गया है, ये हम लोगों का टू मार्क्स का पूछा गया है। इसके बाद ए रोड साइड स्टैंड जो है यहां से कोई भी क्वेश्चन जो है वो रोड साइड स्टैंड में एक नंबर का क्वेश्चन नहीं पूछा है, लेकिन आप पांच नंबर का आपको रोड साइड स्टैंड में जो है एक क्वेश्चन आपको पांच नंबर का पूछा है, यानी पांच नंबर का क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन में रोड साइड स्टैंड दिया हुआ है। आंट जेनिफर्स टाइगर से कोई भी क्वेश्चन जो है इस बार नहीं दिया है। यानी अगर बात करें पोयम का, माई मदर एट सिक्सटी सिक्स से एट मार्क्स का, an elementary school classroom in a slum delete हो चुका है, कीपिंग क्वाइट से एक नंबर का question, a thing of beauty से दो मार्क्स का क्वेश्चन, रोड साइड स्टैंड से फाइव मार्क्स का क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है इस बार के model paper में। अब देखना हम लोगों को यह है कि इस model paper के बेस पे किस टाइप का आप लोगों का English का जो है वो क्वेश्चन पूछा जाएगा। लेकिन गौर ये करना कि एक लॉन्ग क्वेश्चन तो आपको कम से कम पोएम सेक्शन से देखने को मिलेगा ही मिलेगा। आपको फ्लेमिंगो का स्टोरी याद कर लेना है, इसके साथ साथ थोड़ा बहुत पोएम याद रखना है, पोएम में स्टेंजा उनके पोएट का नाम जरूर याद रखना, और मोस्ट इंपॉर्टेंट जो model paper jac board डाला है उस model paper के एक एक ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव क्वेश्चन को आप जरूर करना, क्योंकि इनमें से कुछ क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में टेली करेगा ही करेगा। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोगों का पूरा जो है वो फ्लोमी, फ्लेमिंगो बुक जो है वो खत्म हो जाता है। ऊपर स्टोरी का बता दिए और नीचे पोएम का। अब हम लोग जाते हैं आगे बात करते हैं जो हम लोगों का नेक्स्ट बुक है जिसका नाम है हम लोगों का विस्तास, उसके बारे में बात करते हैं। तो बेसिकली हम सबको पता है कि विस्तास में जो है वो किसी भी टाइप का कोई भी पोयम जो नहीं पूछा है और रहता भी नहीं है एक्चुअल में। विस्तास में तो सिर्फ और सिर्फ स्टोरी है। तो विस्तास में देखो क्या हुआ है, सबसे पहले समझ लो विस्तास में दो स्टोरी डिलीट कर दिया गया है, यानी इस बार आपको वो नहीं पढ़ना है। एक should wizard hit mummy chapter number seven और दूसरा चैप्टर नंबर सेवन, एक chapter number five should wizard hit mummy और दूसरा chapter number seven Evans try Evans tries on O level या जीरो लेवल, जिसको आप नीचे देख रहे हैं हम डिलीट डिलीट करके लिखे हैं। अब ध्यान से समझना कि ये जो विस्तास का पहला स्टोरी जो है the third level, यहां से ऑब्जेक्टिव टाइप का आपका एक क्वेश्चन पूछा है। अगेन हम बात करेंगे ना तो दो नंबर का ना ही तीन नंबर का कोई क्वेश्चन जो है वो नहीं पूछा जाएगा। तो इवांस, अ, द थर्ड लेवल से जो है ऑब्जेक्टिव टाइप का एक क्वेश्चन पूछा है और पांच नंबर का एक लॉन्ग क्वेश्चन यहां से पूछा है, यानी टोटल जो है इस चैप्टर से जो है वो सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन पूछा। The tiger king से ऑब्जेक्टिव का एक क्वेश्चन पूछा है और इसमें से जो है वो कोई क्वेश्चन नहीं पूछा है, यानी एक नंबर का यानी एक वन मार्क्स का क्वेश्चन पूछा है टोटल टाइगर किंग से। Journey to the end of the earth से ऑब्जेक्टिव टाइप का दो क्वेश्चन पूछा गया है, इसके बाद लॉन्ग टाइप का यहां से कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया है। The enemy का बात करें तो the enemy से ऑब्जेक्टिव टाइप का एक क्वेश्चन पूछा गया है और सब्जेक्टिव का क्वेश्चन यहां से पूछा गया है। एक लॉन्ग पांच नंबर का क्वेश्चन जो है यहां से पूछा गया है, तो टोटल the enemy जो है आपका सिक्स नंबर का पूछा गया है। इसके बाद on the face of it का बात करें तो इसमें ऑब्जेक्टिव का आपका एक क्वेश्चन पूछा गया है और इसमें से जो है वो पांच नंबर का कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, यानी टोटल जो है इसमें एक नंबर का क्वेश्चन पूछा।
और Evans tries on O level तो डिलीट है, नहीं पढ़ना है। उसके बाद जो लास्ट स्टोरी जो है हम लोगों का मेमोरीज ऑफ चाइल्डहुड, इसमें से ऑब्जेक्टिव टाइप का दो क्वेश्चन पूछा है और यहाँ से सब्जेक्टिव में कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछा है, यानी दो नंबर जो है हम लोगों का पूछा गया है मेमोरीज ऑफ चाइल्डहुड। तो इस तरीके से हम लोगों का जो है इस बार का जो है वो क्वेश्चन सेट है। और हाँ, जो जो स्टोरी जो है डिलीट हुआ है उस स्टोरी को आप मत पढ़ना, मत पढ़ना क्योंकि कोई बेनिफिट नहीं है, क्योंकि वहां से क्वेश्चन नहीं पूछेगा। ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट है English में अच्छा नंबर लाने के लिए आप English में ऑब्जेक्टिव को सही बनाओगे। तीस में तीस ऑब्जेक्टिव आपका सही होना चाहिए, आपको स्टोरी याद रहना चाहिए, आपको पोयम याद रहना चाहिए। इतना याद अगर आपको रह गया तो लॉन्ग टाइप का क्वेश्चन जो है आप अपने ओन वर्ड पे उसको लिख के एक्सप्लेन कर सकते हो। क्लियर? तो ऑब्जेक्टिव अब यहाँ पे हो जाता है खत्म और पांच पांच नंबर का सब्जेक्टिव भी आपको समझा दिए। अब आपको ध्यान रखना है कि ऑब्जेक्टिव और बुक का खत्म हो जाने के बाद, मतलब बुक में ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव खत्म हो जाने के बाद आपको और दो चीज पढ़ना होता है। एक पढ़ना होता है आपको पैसेज। देखो एक क्या पढ़ना होता है आपको पैसेज, जिसको हम नॉर्मली पैसेज बोलते हैं या रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन बोलते हैं या हम लोग बोलते हैं उसको अनसीन पैसेज। एक ही चीज है। आपको क्या होगा ध्यान से समझना, इस बार आप लोगों को दो टाइप का पैसेज दिखेगा। एक आपको सबसे पहले सब्जेक्टिव, जैसे ही आपका तीस गो ऑब्जेक्टिव खत्म हो जाएगा उसके तुरंत बाद आपको एक नॉर्मल पैसेज दिखेगा। देखो ये लिखे हैं यहाँ पे नॉर्मल पैसेज, तो देखो इस तरीके से आपका एक पैसेज होगा। क्या होगा? एक पैसेज। इसमें इस पैसेज का जो है यहाँ पे इस पैसेज का जो है एक स्टोरी टाइप का देगा और इससे रिलेटेड आपको आठ क्वेश्चन देगा। वो कितना क्वेश्चन देगा? आठ। आठ क्वेश्चन देगा, या तो फिर सपोज कर लो सात क्वेश्चन देगा, आठ या सात क्वेश्चन देगा। लेकिन यहां से आपको सिर्फ और सिर्फ जो है वो आपको पांच या छह आठ क्वेश्चन देगा, यहां से आपको जो है वो छह क्वेश्चन बनाने के लिए वो बोलेगा। और ये नॉर्मल पैसेज इसलिए हम लिखे हैं क्योंकि ये जो क्वेश्चन पूछेगा इस पैसेज में, इसका आंसर आपको इसी पैसेज के अंदर से जो है वो मिल जाएगा, इसलिए इसको हम लोग नॉर्मल पैसेज बोलते हैं। ठीक, इसके बाद एक एडवांस पैसेज आपको इसके बाद मिलेगा और ये जो एडवांस पैसेज मिलेगा ये टोटल आपका सिक्स मार्क्स का एडवांस पैसेज होगा। अब ध्यान से समझना, पहले क्या होता था ना, दोनों पैसेज को अलग अलग बांट देता था, पैसेज वन को अलग बांट देता था, पैसेज टू को अलग दे देता था, इसके बाद एडवांस राइटिंग सेक्शन को अलग देता था। लेकिन इस बार क्या किया गया है कि ये जो सेकेंड एडवांस पैसेज जो है, इस पैसेज को एडवांस राइटिंग सेक्शन के अंदर डाल दिया, यानी इस पैसेज से रिलेटेड दो क्वेश्चन पूछेगा। सबसे पहले समझो, ये जो पैसेज है इस पैसेज से आप लोगों को जो है वो दो क्वेश्चन पूछेगा, तीन तीन नंबर का, तीन तीन नंबर का पूछेगा दो क्वेश्चन। सबसे पहला आपको क्वेश्चन पूछेगा समरी राइटिंग वाला। सबसे पहला क्वेश्चन आपको क्या पूछेगा? समरी राइटिंग। और दूसरा क्वेश्चन आपको पूछेगा नोट्स मेकिंग।
ठीक है, समरी राइटिंग और नोट्स मेकिंग, तो ये एक क्वेश्चन हो जाएगा समरी राइटिंग, और एक ये क्वेश्चन हो जाएगा नोट्स मेकिंग, तीन तीन नंबर का, तीन नंबर का समरी राइटिंग, तीन नंबर का नोट्स मेकिंग। और इसके तुरंत बाद, अलग से नहीं, अलग से कोई सेक्शन नहीं देगा, इसके तुरंत बाद आप लोगों को एडवांस राइटिंग स्किल का भी जो है वो क्वेश्चन दिखने को मिल जाएगा। एडवांस राइटिंग स्किल का टोटल अबरी बार छह क्वेश्चन दिया है। एडवांस राइटिंग स्किल का कितना क्वेश्चन, छह क्वेश्चन दिया है, और उसके बाद समरी राइटिंग एक क्वेश्चन और एक नोट्स मेकिंग, तो टोटल आठ क्वेश्चन। अब इन आठ में से आपको जो है वो छह क्वेश्चन बनाना है। अगर आप पैसेज टू को बना सकते हैं, मतलब अगर इस एडवांस पैसेज को बना सकते हैं तो दो क्वेश्चन आपको यहीं से बना लेना है, समरी राइटिंग और नोट्स मेकिंग। हम आने वाले, आगे आने वाले वीडियो में हम आप लोगों को अच्छा से समझा देंगे कि समरी राइटिंग और नोट्स मेकिंग कैसे होता है, जिससे आपका एग्जाम में सिक्स मार्क्स का जो मार्क्स है वो एग्जाम में एकदम सिक्योर हो जाएगा अगर आप उस चीज को समझ जाते हो तो, और जैसे हम बनाने बोलते हैं वैसे बनाते हो तो। तो आपको बेसिकली सेकंड पैसेज से यानी एडवांस पैसेज से दो क्वेश्चन देगा, समरी राइटिंग तीन नंबर का और नोट्स मेकिंग तीन नंबर का, हो गया छह नंबर। इसके तुरंत बाद दो पैसेज रहेगा, एकदम कंफर्म है, एक नॉर्मल पैसेज रहेगा और एक एडवांस पैसेज रहेगा। एडवांस पैसेज में नोट्स राइटिंग और समरी राइटिंग मिलेगा, समरी राइटिंग तीन नंबर का, नोट्स मेकिंग तीन नंबर का, हो गया। इसके तुरंत बाद, इसके तुरंत बाद एडवांस राइटिंग स्किल का क्वेश्चन होगा, और एडवांस राइटिंग स्किल में तीन चीज मिलता है बनाने के लिए। एक मिलता है हम लोगों को नोटिस, चार चीज मिलता है, नोटिस, लेटर, रिपोर्ट और आर्टिकल। अब ध्यान से समझना, ये जो एडवांस राइटिंग स्किल है यहां से ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन भी पूछा जाता है। ऑब्जेक्टिव में कम से कम दो से लेके चार क्वेश्चन तो आपको दिखेगा एडवांस राइटिंग स्किल का, हमेशा दिखता है। इस साल भी एडवांस राइटिंग स्किल का दो से चार एमसीक्यूज आपको दिखेगा ऑब्जेक्टिव। तो इस बार भी नोटिस से जो है आपका दो ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन पूछा है। इसके बाद लेटर टू एडिटर से जो है यानी लेटर से जो है आपको एक गो जो है वो ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन पूछा, ठीक है। इसके बाद दो नंबर का यहां से कोई भी क्वेश्चन जो है वो पूछा नहीं जाता है। हाँ, तीन तीन नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है रिपोर्ट, आर्टिकल, नोटिस, लेटर से। इस बार पांच नंबर का कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछा है। आ, आ, पिछले साल या इससे पहले जो भी एग्जाम होते थे उसमें रिपोर्ट, आर्टिकल, नोटिस, लेटर ये सब जो है वो पांच पांच नंबर का होता था, लेकिन इस बार नहीं है। यही चीज हम आपको स्टार्टिंग में समझा रहे थे कि इस बार का मॉडल पेपर में थोड़ा सा चेंजेस जो है वो किया गया है। इस बार का जो एडवांस राइटिंग स्किल है वो पांच नंबर का नहीं है, एक्चुअल में वो तीन तीन नंबर का आप लोगों को मिलेगा, नोटिस, लेटर, आर्टिकल, रिपोर्ट। तो इस बार क्या किया गया है, आपको दो नोटिस दे रहा है बनाने के लिए। कितना नोटिस दे रहा है बनाने के लिए? दो नोटिस बनाने के लिए दे रहा है। एक आपको लेटर टू एडिटर बनाने के लिए दे रहा है, एक आपको रिपोर्ट बनाने के लिए दे रहा है और एक आपको आर्टिकल जो है वो बनाने के लिए दे रहा है। और इस बार कमाल का बात है, इस बार का जो आपका आर्टिकल्स है वो भी आर्टिकल दो टॉपिक के ऊपर आप लोगों को मिला है मॉडल पेपर में कि अगर आप ये बना सकते हो तो ये बनाओ, ये नहीं बना सकते तो वो बनाओ, जिससे आपको एग्जाम में तैयारी और ज्यादा अच्छा से हो सके।
अब अगर इस तरीके से देखा जाए तो हम लोगों का ये जो नोटिस राइटिंग है इसमें तीन दूनी छः और दो आठ, आठ नंबर का क्वेश्चन नोटिस से पूछा है। लेटर टू एडिटर का बात करें तो यहाँ पे हम लोगों को तीन और एक, तीन और एक चार, चार नंबर का पूछा है। और बात करें रिपोर्ट राइटिंग का तो ये तीन नंबर का, और आर्टिकल राइटिंग का बात करें यानी आर्टिकल का बात करें तो ये तीन नंबर का पूछा है। ठीक है, आया समझ में? तो एडवांस राइटिंग स्किल से टोटल अगर बात करें तो एडवांस राइटिंग स्किल से टोटल तीन तीन छः चार दस और आठ अठारह, अठारह नंबर का क्वेश्चन जो है एडवांस राइटिंग स्किल से आप लोगों को इस बार पूछेगा। आया मेरा बात समझ में? इस तरीके से इस साल का जो आप लोगों का एग्जाम होने वाला है English कोर का, इस तरीके से इस साल का जो है वो blueprint है और इसी टाइप का जो है आपको एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेगा, मिलेगा। तीन तीन नंबर का आपको जो है वो देखने के लिए मिलेगा आपको एडवांस राइटिंग स्किल, पांच पांच नंबर का नहीं मिलेगा। और एडवांस राइटिंग स्किल और उसके साथ साथ सेकंड पैराग्राफ यानी सेकंड पैसेज, एडवांस वाला सेकंड पैसेज जिसमें नोट्स मेकिंग और रिपोर्ट, नोट्स मेकिंग और समरी राइटिंग होगा, वो दोनों एक साथ आपको मिलेगा, अलग-अलग ग्रुप में नहीं मिलेगा। आया समझ में? बस आज का वीडियो यहीं तक। अगर आपको ये चीज़ समझ में नहीं आया कि हम आपको क्या समझाने का कोशिश कर रहे हैं, तो हम आप लोगों को English के लिए आप बोलना, अगर नहीं समझ में आया है तो कमेंट कर देना कि सर English का आप एक्सप्लेन कर दीजिए एक बार और, तो हम आप लोगों को English का वो model paper दिखाएंगे जो jac board के द्वारा रिलीज किया गया है, डाला गया है, जिसमें हम आप लोगों को दिखाएंगे कि आखिरकार नोट्स मेकिंग, समरी राइटिंग किस तरीके से बनाना है, क्या है, और साथ ही साथ एडवांस राइटिंग स्किल किस तरीके से उसी में अटैच है, यह भी हम आप लोगों को बता देंगे। ठीक है, आया बात समझ में? चलो, वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो। कोई भी दिक्कत, डाउट, परेशानी है, कमेंट बॉक्स आपके लिए है, कमेंट करके हमसे जरूर पूछ लेना, आपके सारे सवालों का जवाब हम आपको जरूर देंगे। ठीक है, चलो मिलते हैं अगली बार नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए सबको बाय, टेक केयर, मन लगा के पढ़ो और एग्जाम की अच्छे तरीके से तैयारी करो। Bye, take care.